आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटा से आलू का कचौरी, जो खाने में टेस्टी है और बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है। तो आइए मैं आपको रेसिपी दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम आटा लिया है और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल ही सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो जो कचौरी का जो आटा लगता है बिल्कुल ही सॉफ्ट लगता है। अगर आप समोसा का आटा लगाते हैं तो थोड़ा सा आप सख्त लगाएँ। तो यहाँ पर हम कचौरी का आटा लगा रहे हैं तो इसीलिए हम यहाँ पर बिल्कुल ही मुलायम आटा गूँथेंगे। तो यहाँ पर हमने आटा को अच्छे से गूँथ लिया है और इसे हम 10 मिनट के लिए इसे हम ढक कर रख देते हैं ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पर हमने आलू मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बॉयल आलू लिया है और इसका छिलका मैंने निकाल लिया है। और गैस पर मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तो यहाँ पर हमने सरसों का तेल डाला है, आप कोई भी तेल यूज़ करते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर पचफोरन डाला है और थोड़ा सा हमने इसमें हींग डाला है। हींग से इसका जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। और इसमें हमने अदरक, लहसुन और हरा मिर्च का दरदरा कूट लिया है, वो हमने इसमें डाला है। और इसे हम दो तीन मिनट तक इसी तरह भूंज लेते हैं ताकि इसका जो कच्चापन है जो निकल जाए। तो बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ पर प्याज डाला है और इसे भी हम अच्छे से मिला लेते हैं और मसालों के साथ इसे भी हम दो मिनट तक भूंज लेते हैं। तो यहाँ पर दो मिनट हो गया है और अच्छे से मैंने इसे भूंज लिया है और एक बार और अच्छे से इसे मैं मिला लेती हूँ। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ लाल मिर्च का पाउडर डाला है क्योंकि मैंने यहाँ पर हरा मिर्च डाला हुआ है, इसलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ लाल मिर्च के पाउडर कलर के लिए मैंने डाला है। और अच्छे से हम इसे मिला लेते हैं ताकि मसाला अच्छे से भुंजा जाए। मसाला हमारा भुंजा गया है तो इसमें हम मसला हुआ आलू को डाल देते हैं और अच्छे से हम मसाले में इसे मिला लेते हैं। तो आलू में अच्छे से मसाला मिल गया है तो इसे तीन से चार मिनट तक हम इसी तरह मिलाते हुए भूंज लेंगे। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गया है और आलू भी अच्छे से हमारा जो है भुंजा गया है। तो इसमें मैंने डाला है स्वाद अनुसार नमक और हम इसे मिला लेते हैं।
तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन डलाया है, डाले हैं। अजवाइन हमारे जो सेहत के लिए, पेट के लिए बहुत ही अच्छा है तो इसे आप ज़रूर डालें। और इसे हम अच्छे से मिला लिए हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भूंजा हुआ मसाला, जिसका वीडियो मैंने पहले ही डाल दिया दिया है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। इससे जो मसाला है, जो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनेगा तो ये आप ज़रूर भुना हुआ मसाला इसमें डालें और इसे हम अच्छे से मिला लिए हैं। अब ये हो गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हम छोटे छोटे गोल बना के और स्टफिंग को हम इस तरह से भरेंगे। तो यहाँ पर मेरी मम्मी जी है जो मेरा हेल्प कर रही है बनाने में। तो इस तरह से चटाई जैसा बना लेंगे और थोड़ा थोड़ा इसमें आलू का मिश्रण को हम डालते जाएँगे। और हाथ से ही इसे इस तरह से घुमाते हुए कर लेंगे कि ताकि स्टफिंग है जो बाहर ना निकले। एक्स्ट्रा आटा को आप निकाल लें। आप चाहे तो इसे बेलना से बेल भी सकते हैं। तो यहाँ पर तेल को चेक करने के लिए मैंने थोड़ा सा आटा को डाला है। तो तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। तो हम एक एक करके इसमें हम पूरी को डालते जाएँगे। जब भी आप ये कुछ भी तलते वगैरह हैं तो आप मीडियम गैस पर ही तलें ताकि अंदर तक ये क्रिस्पी बने और खाने में भी टेस्टी लगेगा। तो हम इसे हम दूसरे तरफ़ पलट लेते हैं और इसी तरह उलट पलट कर हम सुनहरा होने तक इसे तल लेंगे।
तो यहाँ पर ये सुनहरा कलर का हो गया है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी का kachori भी तल लेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे आलू का kachori को तल लिया है। तब मैं आपको सब करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, तब मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आया होगा। तो मैं आपको इसे तोड़ कर दिखा देती हूँ कि अंदर तक ये कितना ये पका हुआ है और खाने में भी ये क्रिस्पी लगेगा। तो आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना और अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.